Hello dosto, welcome to my YouTube channel unique math unique GS. मैं सचिन आज आपको लाइव टेस्ट कराने जा रहा हूँ और ये टेस्ट हमारा बारह नंबर है। और ये टेस्ट दोस्तों आपके लिए SSC, railway, NTPC, group D, UP police, army के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए दोस्तों टेस्ट को स्टार्ट करते हैं और टेस्ट स्टार्ट हो चुका है, सभी लोग एक बार share कर देंगे। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया? तो अब आपको बताना है कि जो लॉर्ड कर्जन थे उन्होंने बंगाल के विभाजन को किस वर्ष रद्द किया था। ठीक है दोस्तों, तो आपके ऑप्शंस हैं 1907, 1922, 1911 और 1904। तो आपको सही आंसर बताने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका सी ऑप्शन। क्या होगा? सी। तो 1911 में क्या किया था लॉर्ड कर्जन ने, जो बंगाल का विभाजन को रद्द किया था। और दोस्तों ये बंगाल का विभाजन हुआ कब था? और ये बंगाल का विभाजन हुआ था आपका 1906 में। कब हुआ था दोस्तों? 1906 में तो ये हुआ था, इसकी घोषणा हुई थी। और 1911 में लॉर्ड कर्जन ने इसका क्या किया था, विभाजन को रद्द किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया था। तो अब आपको बताना है जो सुभाष चंद्र बोस थे उन्होंने दिल्ली चलो का नारा कब दिया था? तो आपके ऑप्शन हैं 1940, 1922, 1943 और 1942। तो अब आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका सी ऑप्शन होगा। क्या होगा? C option. तो सुभाष चंद्र बोस ने 1943 में दिल्ली चलो का नारा दिया था। ठीक है दोस्तों, और ये नारा कहाँ से दिया था? ये नारा दिया था उन्होंने सिंगापुर से। कहाँ से दिया था? सिंगापुर से। सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा 1943 में सिंगापुर से दिया था। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन दोस्तों मैंने आपकी बात ठीक ठाक ही लिए। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया गया? तो अब आपको बताना है जो कांग्रेस सरकार थी, जो कांग्रेस पार्टी थी, उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया था? तो आपके ऑप्शन है 1940, 1922, 1911 और 1942। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए टाइम दिया जाता है।
तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका होगा ए ऑप्शन। क्या होगा? A option. तो जो 1940 में कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव को क्या किया था? पारित किया था। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया गया था? तो अब आपको बताना है जो कांग्रेस सरकार थी उसने भारत छोड़ो आंदोलन को, आंदोलन का जो प्रस्ताव था वो किस साल में, किस वर्ष पारित किया था? तो आपके ऑप्शन है 1940, 1922, 1911 और 1942। तो दोस्तों आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका डी ऑप्शन होगा। क्या होगा? D option. तो क्या दोस्तों जो कांग्रेस सरकार थी, कांग्रेस पार्टी सरकार थी, उन्होंने क्या किया था? भारत छोड़ो आंदोलन का जो प्रस्ताव था वो 1942 में क्या किया था? पारित किया था, लागू किया था। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, नमक सत्याग्रह किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो दोस्तों अब आपको बताना है कि जो नमक सत्याग्रह था वो किस वर्ष प्रारंभ हुआ था। तो आपके ऑप्शन दिए हुए हैं 1940, 1922, 1930, 1942। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सी ऑप्शन। क्या होगा? C option. तो दोस्तों जो नमक सत्याग्रह था, जो नव जो नमक सत्याग्रह आंदोलन था वो 1930 में प्रारंभ हुआ था। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों अब आपको क्या बताना है, जो जलियांवाला बाग हत्याकांड था वो किस वर्ष हुआ था? तो अब आपको बताना है कि जो जलियांवाला बाग हत्याकांड था वो किस वर्ष हुआ था। तो आपके ऑप्शन दिए हुए हैं 1918, 1920, 1919 और 1921। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका सी ऑप्शन होगा। 1919 में क्या हुआ था दोस्तों? आपका 1919 में हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड। ठीक है दोस्तों, अगर आपसे डेट पूछी जाए कि किस डेट को हुआ था तो वो डेट हुई थी 13 अप्रैल 1919 को। ठीक है दोस्तों, क्या थी? 13 अप्रैल 1919 को क्या हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
तो दोस्तों आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, पाकिस्तान की मांग किस वर्ष की गई? तो अब आपको बताना है जो मुस्लिम लीग पार्टी बनी थी 1906 में, उन्होंने पाकिस्तान की मांग किस वर्ष की थी? ठीक है दोस्तों, तो आपके ऑप्शन है 1907, 1922, 1931, 1940। तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका डी ऑप्शन होगा। क्या होगा? डी ऑप्शन, 1940। तो जो पाकिस्तान की मांग थी वो किस वर्ष की गई थी? 1940 में। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने आ चुका है, स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो दोस्तों अब आपको बताना है कि जो स्वराज पार्टी थी उसकी स्थापना किस वर्ष हुई। तो आपके ऑप्शन है 1918, 1920, 1923, 1921। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर बताने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, 1923 में। तो दोस्तों स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी आपको 1923 में। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। अब आपको बताना है गांधी जी की मृत्यु किस वर्ष हुई थी। तो दोस्तों अब आपको बताना है जो गांधी जी थे उनकी मृत्यु किस वर्ष हुई थी। तो आपके ऑप्शन हैं 1940, 1948, 1947 और 1942। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका 1948 में। तो दोस्तों जो गांधी जी की मृत्यु हुई थी वो कब हुई थी? 1948 में। अगर आपसे डेट पूछ ली जाए तो डेट थी दोस्तों 30 जनवरी। क्या थी? 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी की मृत्यु हुई थी। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन ये है कि रेगुलेटिंग एक्ट किस वर्ष पारित किया गया? तो आपको बताना है जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था वो किस वर्ष आया था। ठीक है दोस्तों, तो आपके ऑप्शन दिए हुए हैं सत्रह सौ पचासी, सत्रह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ इकहत्तर और सत्रह सौ तिरानवे। तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है।
तो दोस्तों जो आपका एकदम जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सी ऑप्शन। क्या होगा? सी ऑप्शन। तो जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था वो कब आया था दोस्तों? 1771 में। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें और टेस्ट को share ज़रूर करें। ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार अभी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको जब भी, भी हम रिवीजन की वीडियो डालें आपका रिवीजन होता रहे और पढ़ाई होती रहे। ठीक है दोस्तों, और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लें ताकि जब भी हमारी वीडियो अपलोड हो तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। SSC, railway, NTPC, group D, UP police में कई बार पूछा जा चुका question, most important question. Question क्या है दोस्तों? क्वेश्चन ये है कि साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष हुआ? तो अब आपको बताना है जो साइमन कमीशन था वो भारत कब आया था। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन क्या है? साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो आपके ऑप्शन है 1918, 1928, 1923, 1930। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा आपका साइमन कमीशन भारत कब आया था, वो आया था आपका 1918 में। ठीक है दोस्तों, तो 1918 में क्या आया था? साइमन कमीशन भारत आया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, मार्ले मिंटो बिल किस वर्ष पारित हुआ? तो अब आपको बताना है जो मार्ले मिंटो बिल था वो किस वर्ष पारित हुआ। तो आपके ऑप्शन दिए हुए हैं 1905, 1911, 1909, 1907। ठीक है दोस्तों, तो सही आंसर टिक करने के लिए आपको चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका सी ऑप्शन होगा, 1909। मार्ले मिंटो बिल था, मार्ले मिंटो सुधार बिल जो था वो आपका 1909 में पारित हुआ था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार रेलवे में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन क्या है? गोदान किसकी रचना है? तो अब आपको बताना है जो गोदान है वो किसकी रचना है। ठीक है दोस्तों, गोदान किसकी रचना है? तो आपके ऑप्शन है प्रेमचंद यानी कि मुंशी प्रेमचंद, रविंद्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है।
तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका पहला ऑप्शन होगा, प्रेमचंद। तो दोस्तों मुंशी प्रेमचंद की जो रचना है वो कौन सी है? गोदान है। क्या है? गोदान। ठीक है दोस्तों, गोदान। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन ये है कि भारत भारती किसकी रचना है? तो दोस्तों अब आपको बताना है जो भारत भारती है वो किसकी रचना है। तो आपके ऑप्शन है मुंशी प्रेमचंद्र, रविन्द्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती, मैथिली शरण गुप्त। ठीक है दोस्तों, क्या है ऑप्शन? प्रेमचंद, रविंद्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती, मैथिली शरण गुप्त। तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो टाइम स्टार्ट होता है आपका। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर है वो आपका डी ऑप्शन, मैथिली शरण। तो जो दोस्तों जो एक जो भारत भारती के लेखक हैं वो कौन है? मैथिली शरण गुप्त। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों? क्वेश्चन ये है कि दुर्गेश नंदिनी। अब आपको बताना है जो दुर्गेश नंदिनी है वो किसकी रचना है? दुर्गेश नंदिनी। तो आपके ऑप्शन है मुंशी प्रेमचंद, रविंद्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती, बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है दोस्तों, क्या है ऑप्शन? मुंशी प्रेमचंद, रविंद्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती, बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर है वो आपका डी ऑप्शन है। क्या है? D option, Bankim Chandra Chatterjee. तो जो धर दुर्गेश नंदिनी है, जो दुर्गेश नंदिनी है वो किसकी रचना है? बंकिम चंद्र चटर्जी की। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों? लाइफ डिवाइन। अब आपको बताना है जो लाइफ डिवाइन है उसके लेखक कौन है? लाइफ डिवाइन। ठीक है दोस्तों, लाइफ डिवाइन किसकी रचना है? तो पहला ऑप्शन है आपका मुंशी प्रेमचंद्र, रविंद्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती और अरविंद घोष। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको आपको सही टाइम दिया जाता है आपको आंसर बताने के लिए।
तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका डी ऑप्शन, अरविंद घोष। तो लाइफ डिवाइन के जो लेखक हैं वो कौन है? अरविंद घोष। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आपके सामने आ चुका है, प्रेम पच्चीसी किसकी रचना है? तो अब आपको बताना है जो प्रेम पच्चीसी है वो किसकी रचना है। तो पहला ऑप्शन है आपका मुंशी प्रेमचंद्र, रविन्द्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती और बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है दोस्तों, क्या है ऑप्शन? मुंशी प्रेमचंद्र, रविन्द्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती और बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर है वो आपका ए ऑप्शन है, मुंशी प्रेमचंद। क्या है दोस्तों? मुंशी प्रेमचंद। जो प्रेम पच्चीसी है वो किसकी रचना है? मुंशी प्रेमचंद की। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों ये हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि दोस्तों पोस्ट ऑफिस किसकी रचना है? अब आपको बताना है जो पोस्ट ऑफिस है उसके लेखक कौन है या ये किसकी रचना है। तो पहला ऑप्शन है आपका प्रेमचंद, रविन्द्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती और बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है दोस्तों, एक बार और ऑप्शन पढ़ देता हूँ मैं, प्रेमचंद, रविन्द्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती और बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है और इस टेस्ट का लेवल बताएँ कि सही है या इजी है। ठीक है दोस्तों, तो मैं थोड़ा सा और बढ़ा दूंगा इसका लेवल। तो चलिए ये थी, और आपको हाँ कल वाली वीडियो का आपको आंसर बता देते हैं, जो कल हमने आपके लिए क्वेश्चन दिया था उसका आंसर आपको बता देते हैं अभी। तो दोस्तों ये हमने आपको कल दिया था आपके लिए होमवर्क के लिए। तो क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये था कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है। तो क्वेश्चन क्या था? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है? तो आपके ऑप्शन है देहरादून, लखनऊ, हैदराबाद, श्रीहरिकोटा। ठीक है दोस्तों, तो, तो कई सारे बच्चों ने आंसर इसका बिल्कुल ठीक दिया था और मैं यही कहूँगा कि सब लोग जो भी मैं क्वेश्चन दिया हूँ उसका सही सही आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप किया करें, या तो डी ऑप्शन या फिर उसको पूरा ही लिख दें जैसे कि श्रीहरिकोटा। तो कई लोगों के तो सही आंसर ठीक ठीक थे। ठीक है दोस्तों, और जिनके आंसर ठीक होगा मैं उनको लाइक दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसका आंसर मैं बता देता हूँ। जो सतीश धवन है, प्रोफेसर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पे है? वो आपका श्रीहरिकोटा। ठीक है दोस्तों, कहाँ ये? श्रीहरिकोटा। कहाँ पे ये आपका? श्रीहरिकोटा। और ये श्रीहरिकोटा कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है आपका आंध्र प्रदेश में। कहाँ पड़ता है? आंध्र प्रदेश में। ठीक है दोस्तों, तो ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर पसंद आई हो तो लाइक, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा share करें। जो भी आपके ग्रुप हैं, स्टडी ग्रुप, उनमें सब में share ज़रूर किया करें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलते रहें, मिलते हैं अगले नेक्स्ट में। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।